नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू राम, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर BA part BA first semester का हो जाता है अपना Geography, मतलब भूगोल का रहने वाला है। आज से हम क्लास को करते हैं स्टार्ट। और फ्रेंड्स, जो लोग Important Question की बात करते हैं वो भाई लास्ट समय में Important Question आपके लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। भाई वही क्वेश्चन हमने तैयार कर लिए और बस एग्जाम हम दे आए, ठीक है। मगर आपको हंड्रेड परसेंट श्योर होना है अपने आप पर, हंड्रेड परसेंट श्योर होना है कि मुझे एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, चाहे वो कैसा हो, शॉर्ट हो, लॉन्ग हो, चाहे एमसीक्यू हो, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई, शुरू से पढ़ना पड़ता है, शुरू से पढ़ना पड़ता है, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना पड़ता है, है ना, माइंड में फिक्स करना पड़ता है। तभी हम क्या करते हैं, हंड्रेड में से हंड्रेड में से आपके कितने भाई, अगर हंड्रेड का कोई चीज़ है, हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ है, तो आराम से आप ninety five पर, नाइन्टी फाइव परसेंट उसे कराओगे। अगर हंड्रेड परसेंट है तो नाइन्टी फाइव परसेंट आप आराम से कराओगे, अगर आपने अच्छे प्रकार से पूरा पढ़ा होगा तब। तो फ्रेंड्स आज से हम स्टार्ट करते हैं Geography की ओर, ठीक है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल बने रहिएगा लास्ट तक वीडियो के, और भी आपके पार्ट्स आपको अब मिलते रहेंगे। और भाई आपको कितना स्कोर करना है, 95% स्कोर करना है। कितना करना है, 95% स्कोर करना है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर, ठीक है। Geography आज हम देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपके यूनिट हो जाते हैं, कौन कौन से यूनिट हैं आपको देखिएगा, आपके पास यूनिट हो जाते हैं, आठ यूनिट हैं आपके पास, ठीक है। सभी यूनिटों को अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, जो पहला हो जाता है हमारा लॉन्ग क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन। बहुत ही अच्छे प्रकार से, सिर्फ आपको क्या करना है, सिर्फ सुनना है, ठीक है। सिर्फ सुनना है आपको अच्छे प्रकार से कि हाँ भाई हम क्या कह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है, बस। और आपने इतना ही तो करना है। Geography में है क्या, आपने सुन लिया, कुछ पॉइंट होते हैं वो याद करने को होते हैं, दिए जाते हैं, बस वही पॉइंट आपने याद कर लिए तो आपका आराम से क्वेश्चन सॉल्व पूरा की पूरा हो जाएगा, आराम से कॉपी भरा होगी, ठीक है। देखो मेन चीज़ में क्या होती है Geography के अंदर, इसमें होती है आपके लिए कि भाई आप हेडिंग अच्छी प्रकार से डालो, हेडिंग अच्छी होनी चाहिए। अगर हेडिंग आपकी अच्छी है तो बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर, हंड्रेड परसेंट आपको नंबर दिए जाएंगे, स्कोर दिया जाएगा, ठीक है। अगर आपकी हेडिंग ही सही नहीं है, चाहे आप कुछ भी लिखा हो, अगर आपकी हेडिंग सही नहीं है और आप कुछ भी लिखा हो तो भी आपके नंबर काट लिए जाते हैं, ठीक है, नंबर कम दिए जाते हैं। तो हेडिंग पर बहुत ही अच्छे प्रकार से भूमिका देना। पहला दे रखा है क्वेश्चन नंबर वन कि भौतिक भूगोल का अर्थ स्पष्ट करते हुए भौतिक भूगोल की प्रकृति तथा विषय क्षेत्र के बारे में बताइएगा। बस ये क्वेश्चन दे रखा है कि भौतिक भूगोल है क्या, इसकी भौगोलिक स्थिति क्या होती है और इसके विषय क्षेत्र में जिस जिन लोगों ने बताया है उसके बारे में थोड़ी डिटेल में बात करते हैं। भौतिक भूगोल के अभिप्राय लिखते हुए किसके विषय क्षेत्र पर प्रकाश डाले, वही बात यहाँ पर भी दूसरा के कह दी। तो अब देखते हैं हम उत्तर की ओर, ठीक है। कह रहा है भौतिक भूगोल की प्रकृति एवं विषय क्षेत्र के बारे में हम जानकारी लेते हैं। तो पहले हम क्या देखेंगे, पहले देखेंगे प्रकृति एवं परिभाषाएं, मतलब जो आ, भौतिक है मतलब Geography है वो आई कहाँ से है, किस प्रकार से इसका विकास हुआ, है ना, इसको परिभाषित हम यहाँ पर करने वाले हैं, परिभाषा लिखेंगे। तो पहला दे रखा है, देखो प्रकृति के बारे में हम पहले देखेंगे, ठीक है। तो भूगोल मतलब Geography शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है भाई? यूनानी भाषा के दो शब्दों से हुई है। हमें ये नहीं याद कर रहा कि यूनानी भाषा है क्या है, कोई बात नहीं, डायरेक्ट हम लिख सकते हैं कि जो Geography है, जो भूगोल है, उसकी उत्पत्ति किससे हुई है भाई? दो शब्दों से हुई है। नाम में ही छुपा होगा, एक है जी, क्या है, एक है जी और एक क्या है भाई, ग्राफी। क्या है, ग्राफी को हमने ग्राफो लिख दिया, कोई बात नहीं, ठीक है। एक जी से स्टार्ट हुआ और ग्राफो, दो से मिलकर क्या बना, Geography बनी, ठीक है। और जो जी का अर्थ होता है उसका अर्थ क्या होता है, देखो यहाँ पर होता है जी का अर्थ होता है पृथ्वी, जी का अर्थ क्या हो गया, पृथ्वी। और जो ग्राफ हो गया और ग्राफो का अर्थ क्या हो जाएगा, वर्णन, मतलब क्या हो गया भाई, पृथ्वी का वर्णन। तो जो भूगोल होता है उसमें क्या करते हैं, पृथ्वी का ही वर्णन किया जाता है। तो बस इतनी बात यहाँ पर घुमा फिरा कर कही गई। आपके आराम से बीस पच्चीस सब्जेक्ट यहाँ, बीस पच्चीस शब्द यहाँ पर हो जाते हैं ना, बिल्कुल आराम से। फिर कह रहा है अतः सामान्यतः भूगोल का अर्थ होता है पृथ्वी का वर्णन करना। भूगोल परिभाषा कोश के अनुसार भूगोल वह विज्ञान तथा अर्थशास्त्र है जो भूपृष्ठ का अध्ययन उसे जलवायु, कहाँ पे गए, भूपृष्ठ का अध्ययन उसे क्षेत्रीय विभेदीकरण सहित मनुष्य के निवास स्थल के रूप में करते हैं। फिर देखा है इसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, भू आकृतियाँ आ जाएंगी, जलवायु आ जाएंगी, मिट्टियाँ आ जाएंगी, ठीक है, वनस्पति, प्राणी, उत्पादों, मनुष्य के लिए मनुष्य के लिए विश्व एवं परस्पर संबंधों का भी अध्ययन किया जाता है। तो सभी लिख सकते हैं कि भूगोल के अंतर्गत सभी चीज़ें आती हैं, ठीक है, जल आती है, वायु आते हैं, वनस्पति आते हैं, प्राण मतलब पौधे, जंतु, ठीक है, सभी कुछ लिख सकते हैं। कबक उबक सबको लिख दो यहाँ पर, कोई बात नहीं, जितने हम लंबा खींचना है वो हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने यहाँ तक लिख दिया। फिर क्या अर्थात भूगोल में प्रकृति और सांस्कृतिक वातावरण के विभिन्न तत्वों का अध्ययन किया जाता है। अभी सबको पता है इसमें प्रकृति के अध्ययन तथा सांस्कृतिक वातावरण का अध्ययन किया जाता है, है ना, बिल्कुल। फिर क्या दे रखा है, अतः भूगोल दो भागों में, भूगोल दो प्रमुख शाखाएं, भूगोल की कितनी शाखाएं भाई, भूगोल की दो शाखाएं हो जाती हैं। एक हो जाती है अपनी भौतिक भूगोल, एक क्या होती है भौतिक भूगोल होती है, दूसरी होती है मानव भूगोल विकसित हुई। एक होती है प्रकृति द्वारा, प्रकृति द्वारा जो होती है भूगोल उसे क्या कहते हैं, भौतिक भूगोल कहते हैं निर्मित, ठीक है। और जो मानव द्वारा निर्मित होती है उसे क्या कहते हैं, मानव भूगोल विकसित हुई, ठीक है। तो यहाँ पर मानव भूगोल विकसित हुई है। अब इस प्रकार से मानव भूगोल भी उसे कह सकते हैं। तो दो शाखाएं हो गई, एक होगी भौतिक भूगोल और एक होगी मानव भूगोल, ठीक है। दो भागों में डिवाइड कर दिया। यहाँ तक हमने क्या पढ़ा, सिर्फ जी और ग्राफों का अर्थ देखा। जी का अर्थ होता है पृथ्वी, ग्राफों का अर्थ होता है वर्णन, पृथ्वी का वर्णन करना, बस वही चीज़ हमने देखी, बाकी कुछ नहीं देखा यहाँ पर। कुछ इसके बारे में बना बना कर लिख दिया कि भू आकृतियाँ इसमें होती हैं, जलवायु होती है, मिट्टी आदि का वर्णन किया जाता है, संबंधों को परस्पर, है ना, अध्ययन किया जाता है, ये हमने देख लिया। फिर इसकी दो शाखाएं देखी, सिर्फ कौन सी हो जाती हैं, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल, दो शाखाएं यहाँ तक देख ली, आराम से याद हो गया। आगे देखते हैं, फिर कह रहा है।
भौतिक भूगोल में प्रकृति तथा भौतिक तत्वों का अध्ययन होता है। देखो भौतिक तत्वों का अध्ययन किया जाता है तथा मानव भूगोल में मानव तथा इसके क्रियाकलापों का अध्ययन किया जाता है। लिख सकते हैं आराम से बनाकर, भौतिक भूगोल है तो प्रकृतिक तथा भौतिक तत्व होंगे, उनसे मिलकर जो हमारी पृथ्वी का निर्माण हुआ, ठीक है, उसका अध्ययन किया जाएगा। था मानव निर्मित भूगोल होगा, उसमें मानव द्वारा जो क्रियाकलापें होती हैं ना, उनका अध्ययन किया जाता है। तो इस प्रकार से हमने बना बनाकर लिख दिया। फिर कह रहा है भौतिक भूगोल के संबंध में विभिन्न विद्वानों का विचार दिया गया है। जो भौतिक भूगोल होती है उसके बारे में बस दो के विचार याद कर लीजिएगा, बाकी कोई जरूरी नहीं है कितने की याद करना, बस नाम याद कर लो, विचार कुछ नहीं है, बस नाम याद कर लो, विचार कुछ नहीं है। जैसे हमने दो नाम याद कर लेंगे, एक हो जाएगा आर्थर होम्स और एक कोई भी याद कर लो इनमें से, ठीक है, एक हो जाएगा स्ट्रॉलर, ठीक है, दो नाम याद कर लो बस, बाकी बना बना के लिखा हुआ है देखो यहाँ पर भी। तो बात करते हैं आर्थर के अनुसार क्या कहा, भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। क्या कर दिया, घुमा फिरा कर वही बात कह दी। देखो भौतिक भूगोल का ही अर्थ बता रहा है, तो भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है, वही घुमा पर बात कर दी। फिर कह रहा है जो ग्लोब के धरातलीय स्वरूप, सागर, महासागरों, वायुमंडल के विभिन्न पक्षों का अध्ययन किया जाता है। कुछ नहीं कहा, जो ऊपर हमने पढ़ा था वही यहाँ पर घुमा फिरा कर कह दिया उन्होंने, ठीक है। बस नाम इंपोर्टेंट है भाई, किसने कहा, क्या चीज़ इंपोर्टेंट है, नाम इंपोर्टेंट है, नाम अगर आपको याद है तो बनाकर लिख सकते हो इसके लिए। बात करते हैं दूसरे वाले को, देखो यहाँ पर स्टॉल के अनुसार क्या कहा गया, ये क्या गया, भौतिक भूगोल सामान्य रूप से कई भूमि विज्ञानों का समन्वय है। तो यहाँ पर भी वही बात कही गई कि भौतिक भूगोल जो है वो सामान्य रूप से बहुत सारे विज्ञानों का एक संबंध है, ठीक है। क्योंकि हाँ यहाँ हमने क्या देखा, देखो मिट्टियों का अध्ययन, जलवायु का अध्ययन, वनस्पतियों का अध्ययन, प्राणियों का अध्ययन, उत्पादों का अध्ययन, इनको मिलाकर किसका अध्ययन हुआ, इसका मिलाकर किसका रूप लिया गया भाई, भौतिक भूगोल का रूप दिया गया। यही बात यहाँ पर कर दी, तो इसे हम लिख सकते थे, कुछ भी घुमा फिरा कर यहाँ पर भी लिख सकते थे, ठीक है। उसके बाद कह रहा है समन्वय है जो कि मानवीय वातावरण एवं सामान्य रूप से प्रकाश डालते हैं, ठीक है। मानव वातावरण पर, पर क्या करते हैं भी समान रूप से ये प्रकाश डालते हैं। तो इस प्रकार से ये भी हो गया। बस दो नाम याद कर लो, कोई जरूरी नहीं है कोई ज़्यादा हमें याद होना चाहिए कि परिभाषा हमने दो की दे दी, किसकी, आर्थर होम्स की दे दी और स्टारलर की दे दी, बस दो परिभाषा याद करो, इनकी कोई जरूरत नहीं है, इसको भी छोड़ दो, इसको भी छोड़ दो, ठीक है। मगर पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं ना, जब पढ़ने के लिए आए तो पढ़ेंगे। बॉन एंजल के अनुसार क्या गया, पृथ्वी के भौतिक लक्ष्यों तथा उनके मानव पर प्रभाव का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। देखो यहाँ पर भी वही बात हो रही है। अब जब देखो वायुमंडल है, जलमंडल है, इनमें भौतिक परिवर्तन होंगे तो प्रभाव किस पर पड़ेगा, मानव पर पड़ेगा। बात वही यहाँ पर भी घुमा फिरा कर कह दी, बस नाम इंपॉर्टेंट होता है। देखो यहाँ पर फोर वाले में कह रहे हैं लोबेक के अनुसार क्या कहा गया कि भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। देखो यहाँ पर भी वही बात कह दी जो किसने कहा था, जो किसने कहा था भाई, जो किसने कहा था, आर्थर होम्स ने कहा था। वही बात कह दी लोबेक ने। देखो यहाँ पर कहा गया कि भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भूगोल है। इनने भी क्या कहा, भौतिक वातावरण का अध्ययन ही भौतिक भौतिक भूगोल है। बस वही बात रिपीट कर दी। देखो इसमें कोई कोई वो नहीं होता है कि इसे हम याद करें, हम बना बना कर लिख सकते हैं, बस नाम इंपॉर्टेंट होता है कि भाई हेडिंग, हेडिंग किसकी है, किसके अनुसार कहा गया है, बस ये इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं इस प्रकार भौतिक भूगोल में मुख्यतः भौतिक पक्षों जैसे कह सकते हैं चट्टानों, उच्चावच तथा पृथ्वी की भू उत्पत्ति, भू आकृतियों का निर्माण, विकास, वायुमंडलीय दशाओं, जलवायु के विभिन्न पक्षों और जैविक जैविक तथा जैवमंडल के विभिन्न घटकों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है तथा भौतिक भूगोल स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल, जैव मंडल को संयुक्त रूप है। वही बात हो गई है, कुछ नहीं है। स्थल मंडल पृथ्वी की जो सतह होती है, ठीक है, जिस पर हम निवास करते हैं। जलमंडल जहाँ जल है, वायु है और जैव मंडल है। बस इतनी बात यहाँ पर कही गई कि इनके स्वरूप जो संयुक्त स्वरूप है, इन्हें इकट्ठा करके जो बनाया गया है वो क्या बनाया भाई, हमारा भौतिक भूगोल तैयार हुआ है। बस इतनी बात कही गई, घुमा फिरा कर वही बात कह रहे हैं, कुछ नहीं कह रहे हैं, ठीक है। इतने में आप तीन पेज या दो पेज भर दोगे, ठीक है। आगे देखो, अब ये यहाँ पर देखते हैं विषय क्षेत्र, इसका क्या देखते हैं भाई, विषय क्षेत्र देखते हैं। परिभाषा हमने देख ली, दो बस नाम याद करना है, कुछ नहीं याद करना है, इसमें आराम से हम लिखाएंगे, ठीक है। बात करते हैं विषय क्षेत्र के बारे में। अब विषय क्षेत्र में क्या दर्शाया गया है, भौतिक भूगोल भूगोल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्रारंभिक शाखा है, क्योंकि भूगोल की किसी भी शाखा का अध्ययन करने से पूर्व भौतिक वातावरण का सामान्य ज्ञान होना अति आवश्यक है। किसका भाई, भौतिक वातावरण का सामान्य ज्ञान होना आवश्यक है, ये बात बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कास्ट महोदय के अनुसार विश्व का संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने के लिए पहले उसे भौतिक तत्वों तथा पक्षों का ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है। अब फिलिप भी वही बात कहेंगे, देखो ने, ने यह तक कहा कि भूगोल रूपी वृक्ष की जड़ें भौतिक रूपी मिट्टी में धसी हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। किसने कहा था? ये कहा था फिलिप ने। क्या कहा था फिलिप ने? यह तक कहा था कि भौतिक भूगोल, यहां से देखना, भौतिक भूगोल रूपी वट वृक्ष की जड़ें भौतिक रूपी मिट्टी में धसी हैं तथा विशाल वृक्ष इसी मिट्टी पर आधारित हैं। तो ये कथन भी आपसे कभी कभी पूछ लेता है एग्जाम में कि जो कहा गया है वो किसके द्वारा कहा गया है, ठीक है। बस तो किसके द्वारा, फिलिप के द्वारा। एक ये हो जाता है, इनकी कोई जरूरत नहीं कि इन महोदय को नाम याद करो, जो आपने ऊपर जो नाम याद किए थे दो दो यहाँ पर, उसी में से एक नाम यहाँ पर लगा देते और ये बात लिख देते तब भी बात सही होती, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ रखा है भौतिक भूगोल का विषय क्षेत्र या अध्ययन क्षेत्र अत्यधिक व्यापक है, क्योंकि भौतिक भूगोल में स्थल, जल, वायु तीनों ही मंडलों का अध्ययन किया जाता है। सीधी बात तथा तीनों के संयुक्त प्रभाव से विकसित जैव मंडल भी भौतिक भूगोल के अध्ययन का विषय है। भी कुछ नहीं कह रहा है, घुमा फिरा कर जल मंडल, वायुमंडल और अपना हो जाता है स्थल मंडल और जैव मंडल के ही बारे में घुमा फिरा कर दे रखा है इसमें। फिर बात करते हैं भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र में प्रमुख मुख्यतः निम्नलिखित पक्षों को शामिल किया गया है। किस किस को शामिल किया गया, देखो वही बात रिपीट होगी फिर से। अब यहाँ पर हेडिंग महत्वपूर्ण होती है, तो किसको किया गया भाई, पृथ्वी के ग्रहीय संबंध को और स्थल मंडल को, जल मंडल को, वायुमंडल को, जीव मंडल को, जैव मंडल को, बस यही हो जाती हैं हेडिंगें। बस जो हमने ऊपर पढ़ा था वही हेडिंगें हैं, बस उनको क्या है थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया है।
भौतिक भूगोल के अनुसार। ठीक है, तो बात करते हैं फर्स्ट वाले को देखते हैं कि पृथ्वी के ग्रहीय संबंध कैसे होंगे, इसके बारे में क्या है भौतिक भूगोल के अंतर्गत। इस वर्ग में सौर परिवार आएगा, ग्रह उपग्रह आएंगे तो इनके स्वरूप आएंगे, पृथ्वी की उत्पत्ति, आयु, संरचना, पृथ्वी की गतियां तथा गुरुत्व आदि का अध्ययन किया जाएगा। बिल्कुल सही है, पृथ्वी के ग्रही संबंध के बारे में कह रहा है तो कुछ भी बना बना कर लिख सकते हो कि पृथ्वी क्या है, एक सौर परिवार का हिस्सा है जिसमें क्या हो जाएगा, ग्रह उपग्रह है ना, और सौर उनका अध्ययन होता है, और पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, वायु की संरचना किस प्रकार से हुई आदि, पृथ्वी की गतियां, गुरुत्वाकर्षण ये कैसे कैसे हुए, इनके बारे में थोड़ा सा बना बना कर लिख सकते थे। ठीक है, तो बात करते हैं इसे, ये सिर्फ दो लाइन में दे रखा है, मगर आप इसे कम से कम पचास वर्डों में भी लिख सकते थे, पचास शब्दों में भी इसे लिख सकते थे। बात करते हैं सेकंड वाले को, स्थल मंडल क्या कह रहा है, कह रहा है पृथ्वी तल पर स्थित समस्त स्थल खंडों तथा उनके विभिन्न स्वरूपों का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पर कुछ नहीं कहा, जो स्थल है पृथ्वी तल, पृथ्वी जो तल होता है उस पर स्थित समस्त स्थल खंडों तथा उनके विभिन्न स्वरूपों का अध्ययन किया जाता है। भूपृष्ठ की कुछ मीटर की गहराई तक मिलने वाली चट्टानें हो जाएंगी, भूगर्भ हो जाएंगे, कि आंतरिक संरचना भी हो जाएगी, भू संरचना आंतरिक तथा बाह्य शक्तियों तथा उसके निर्मित भू आकारों, संरचना, प्रक्रम, अवस्था, बहुचक्रीय तथा भूदृश्य वाली महाद्वीप महासागरों की उत्पत्ति आदि का अध्ययन इस वर्ग में किया जाता है। तो कुछ नहीं है जो स्थल मंडल के अंदर आ जाएंगे, आप लिख दो, कुछ भी बना बना कर लिख दो, है ना, कि इसमें पेड़ पौधे आते हैं जी और वगैरह, पक्षी वगैरह आते हैं, इसमें निवास करते हैं, कौन कौन से आते हैं, सब लिख दो यहाँ पर। ठीक है, तो बना बना कर यहाँ पर लिख सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर थर्ड वाली हेडिंग की रखा है जलमंडल। अब जलमंडल में क्या क्या आता है, इस वर्ग के अंतर्गत महासागरीय आकृतियां आती हैं। जल में आप जानते हो क्या होता है, महासागर वगैरह होते हैं, द्वीप आ जाएंगे इसी में। ठीक है, आ, सागरों के बीच में क्या आते हैं, द्वीप होते हैं। अब जल में क्या क्या निवास करते हैं, ज्वार भाटा आता है, धाराएं उठती हैं, इनको देख लेते हैं। कह रहा है इस वर्ग के महासागरीय आकृतियां एवं विस्तार, महासागरीय जल विन्यास, समुद्री तापमान, खारापन इसमें कैसे आता है, धाराओं, ज्वार भाटा उत्पन्न होता है आदि समुद्री गतियों, महासागरीय विक्षेप तथा प्रवाल भित्तियों का अध्ययन किया जाता है। तो इसमें कुछ नहीं रखा है, जो जल के अंदर जो हो बस बना बना कर वह लिख दो, हेडिंग आपको आना चाहिए। आगे देखते हैं, फिर रखा है वायुमंडल। वायुमंडल में कौन कौन सी भौतिक क्रियाएं होती हैं, इसके बारे में थोड़ा डिटेल बताना था कि वायुमंडल की संरचना, संगठक, ठीक है, स्तरीकरण, जलवायु उसको नियंत्रित करने वाले कारक हो जाएंगे, सूर्यताप उसका लंबवत हो जाएगा, क्षैतिज क्षैतिज जो हो जाएगा वो वितरण हो जाएगा, और वायुदाब पेटियां एवं हवाओं, वायु राशियों, चक्रवात, प्रतिचक्रवातों, जलवायु वर्गीकरण आर्द्रता और इसके स्वरूप आदि का अध्ययन वायुमंडल में किया जाता है। तो बस यहाँ पर कुछ नहीं दे रखा है, वही दे रखे हैं, आप दे सकते हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, महामंडल किसे कहते हैं, इनमें क्या क्या घटनाएं होती हैं, सब दे सकते थे यहाँ पर वायुमंडल के अनुसार। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर फाइव वाले को फाइव क्या कह रहा है, फाइव हेडिंग कह रही है जीव मंडल। अब जीव मंडल में देखेंगे यहाँ पर कह रहा है पृथ्वी पर, पृथ्वी का भूपृष्ठ समीपवर्ती वायुमंडल एवं जलमंडल का वह भाग है जिसमें जीवन पाया जाता है। इस वर्ग के अध्ययन का मुख्य विषय क्या है? इसमें जीवमंडल के घटकों, विभिन्न प्रकारों के चक्रों तथा पारिस्थितिक तंत्रों, ठीक है, बायोम, पादप एवं जीव समुदाय के विकास, प्रसार और वितरण, सजीवों एवं पर्यावरण के मध्य संबंधों का अध्ययन किया जाता है। तो बिल्कुल बना बना कर यहाँ पर लिख सकते थे, ठीक है। जीव मंडल में क्या होता है, जीवों का अध्ययन होता है, कीट होते हैं, अगर आपको याद हो, ठीक है, तो इनमें डिवाइड कर सकते हो, कीटों के लिए भी बना बना कर लिख सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से ये रहते हैं, एक दूसरे संबंध बनाते हैं, खाद्य श्रृंखलाएँ होती हैं, ठीक है। नाइट्रोजन चक्र, ये तो उसमें आ जाएंगे, वायुमंडल में हो जाएंगे, नाइट्रोजन चक्र होता है, कार्बन चक्र होते हैं, इस प्रकार से बना बना कर यहाँ पर लिख सकते थे, ठीक है, जो आपने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा होगा। बात करते हैं आगे, आगे क्या दे रखा है, फिर रखा है इस प्रकार के भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र अधिक व्यापक है। इसके विषय क्षेत्र के आधार पर भौतिक भूगोल को निम्नलिखित उप विभागों, क्या है, उप विभागों में विभाजित किया जाता है। उप विभाग कौन कौन से होते हैं, बस इनको थोड़ा सा देख लीजिएगा। ये आपको किसमें देखने को मिलते हैं, जो आपके एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं उसमें देखने को मिल जाते हैं। तो विभाग कौन कौन से होते हैं भौतिक भूगोल का, पूछ लेगा इनमें से कौन सा नहीं है, तीन दे देगा एक नहीं देगा, या फिर एक देगा तीन नहीं देगा, तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये आपको कितने अभी आठ हैं, आठों के नाम आपको याद होना चाहिए। तो पहला दे रखा है तुम्हारा कौन सा हो जाएगा, भू आकृति विज्ञान। आराम से समझ जाओगे कि भू आकृति विज्ञान हाँ भौतिक भूगोल के अंतर्गत आती है, ठीक है। नेक्स्ट करा नक्षत्र भूगोल। नक्षत्र भूगोल किसमें आएगी भाई, हाँ सौर परिवार के अंतर्गत आ जाएगी, इस प्रकार से आराम से कर सकते हो, है ना। जलवायु विज्ञान हो जाएगी, मृदा भूगोल हो जाएगी, यहाँ पर समुद्र विज्ञान हो जाएगी, भूविज्ञान भूगणित हो जाएगा आपका, और भू भौतिकी हो जाएगी आपका, जैव भूगोल हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन जो हो जाता है अपना समाप्त हो जाता है क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। हमने क्या देखा था, क्वेश्चन नंबर वन देखा था, बहुत ही अच्छे प्रकार से देखा और इतना हमें कंफर्म हो गया कि हाँ किस प्रकार से हमें हेडिंग लिखना है, कितना हमें याद करना है, ठीक है, बस। और जैसे ही आपका एग्जाम होगा, ठीक है, जब आपके एग्जाम होंगे अब फिर कभी, ठीक है, 2023 में आपको पढ़ा रहा हूँ ये प्रकार से, कौन सा है ये 2023 का समझ लीजिएगा इस प्रकार से, ठीक है। मगर आप 2022 में भी इसे पढ़ सकते हो, पढ़ के अगर ये क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल डिटेल में आप लिख सकते हो। मगर आपके जो नोट्स दिए जाएंगे, जो नोट्स दिए जाएंगे आपके लिए, वो दिए जाएंगे भाई 2023 में। कब दिए जाएंगे, 2023 में दिए जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। उसमें कुछ नहीं होगा, बस क्या होगा कि जो हेडिंगें होंगी, हेडिंग हेडिंग आपको दी जाएंगी, जो कि आप आराम से उन्हें देखकर और थोड़ी सी थ्योरी उसमें लिखी होगी, बस आपको और ये वीडियो देखना है और एग्जाम में बिल्कुल क्लियर कर जाओगे, ठीक है, टॉपर बनोगे। आगे बढ़ते हैं फिर। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन देख लिया, अब नेक्स्ट वीडियो की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत, सभी के लिए अच्छे रहिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, बिल्कुल।